कि अधिक पुर आलिया भाट सारुक खान मौनी राय अमिताब बच्चन और नागा एलजन स्टारर फिल्म रहमास को रिलेज हुए करीब एक हपते हो गया और विकेंड के बाद से ही फिल्म कलेक्शन धीरे धीरे कम होता जा रहा है साथवे दिन फिल्म ने अभी तक सबसे कम कलेक्शन किया है बहमास ने पहले दूसरे और तीसरे दीम्यानी शुकरवार सनीवार और रविवार को अच्छा कलेक्शन किया था ड्रमास के विकेंड की कमाई को देख फिल्म से सभी को काफ़ी जादा उमीदे हो गई थी लेकिन सोंगवार को फिल्म के कलाक्शन में सीधे एक सबसमलो 85 पतिसद की किरावट डर्ज होई वही पाचवे दिन फिल्म का कलाक्शन और 21 असमलो 21 पतिसद कम हो गया वही बुद्वार को भी कलाक्शन कम रहा और अब गुरुवार को फिल्म ने अर्ली टेंडर्स के मुटाविक अभी तक का सबसे कम कलाक्शन किया है फिल्म की कुल कमाई करीब 170 करोड रुपए हो चुकी है जीहां को बता दे ब्रहमास से कलाक्शन 200 करोड रुपए के करीब पहुच किया है हाला कि फिल्म कलाक्शन जैसा हो रहा है उसे साब से 30 करोड कमाने में फिल्म को 4-5 दिन लग सकते हैं ब्रहमास ने सब 2022 की बलकि हिंदी सिनेमा के लिए ही मोस्ट अवैटेट फिल्म में सुमार थी साब 2022 बॉलिवोड के लिए बुरा रहा और कई बड़ी फिल्में फ्लॉप साबित होई है ऐसे में ब्रहमास से ट्रेट अनलिस्ट को काफी उन्मीदे हैं बात फिल्म के स्क्रीन काउंट की करें तो फिल्म को भरत में 5,019 स्क्रीन्स और ओवर सीज में करीब 3,894 स्क्रीन्स में हैं ऐसे में साफ है कि फिल्म करीब 8,913 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है वहीं फिल्म की कुल लंबाई 2 घंटे 46 मिनेट और 54 सेकेंड है कर लोगों ने ब्रहमास की OTT रिलेस का भी इंतजार किया है जीहां को बता दे कि ब्रहमास तीन फिल्मों की सिरीज है जसका पहला पार्ट शीवा हिट हो चुका है वहीं अब फिल्म के दूसरे पार्ट देवकार दश्यकों को बेसबरी से इंतजार है ब्रहमास टू देव और अम्रिता के एद्वित खुमते नजर आएगी फिल्म में रणबीर सिंग और दीपिका पादुकोर भी नजर आ सकते हैं हाला कि इसको लेकर भी अभी तक अधिकारिक अलान नहीं हुआ है बतादे कि ब्रहमास के पहले पार्ट में रणबीर और आलिया में लीड में हैं जो शीवा और इशा का करदार निभाते नजर आएंगे शीवा और इशा भी महादेव और पारवती के ही नाम है ब्रहमास के सभी करदारे दूसरे से जोड़े हुए हैं और आयान में इंडिन मैथलोजी से जोड़ा एक यूनिवर्स पनाया है। फिल्म में ऐसा कुछ दिखाया गया है जो फिल्म के दूसरे पार्ट के रेगी दर्शकों के बीच काफी एकसाइटमेंट है। विरो रिपोर्ट, IPN